फ्रेंड्स, आज हम लोग बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात करने वाले हैं कि vision ias magazine se notes kaise banaye प्री और मेंस के लिए। ये बेहद ही कंफ्यूजिंग टॉपिक है और कई लोगों को इसमें समस्या होती है, कई लोग इस पर क्वेरीज कर रहे थे, इसलिए मैंने इस पर आपको कुछ सैम्पल नोट्स बनाए हैं और मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपको vision ias के नोट्स बनाने हैं, क्या-क्या चीज़ों को छोड़ना है, क्या हमें उसमें लिखना है और प्री और मेंस के हिसाब से नोट्स में क्या-क्या ऐड होना चाहिए। वीडियो बहुत अच्छी है, इसको आप लोग ज़रूर देखिएगा, पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। मुझे उम्मीद है आपके लिए हेल्पफुल होगा। पहले मैं आपको जो है अप्रैल मंथ की मैगजीन दिखाता हूँ, vision ias 2024 की। ये आपकी vision ias की मैगजीन है अप्रैल 2024 की, जिसमें मैंने आपको पढ़ाया भी है पॉलिटी एंड गवर्नेंस वाला सेक्शन। इसे मैंने दो टॉपिक के नोट्स को आपको दिखाया है। तो पहला टॉपिक है राजकोषीय संघ, संघवाद। ये टॉपिक जो है सिलेबस का टॉपिक से मैंने लिंक कराया था कि ये टॉपिक जो है जी एस टू का जो सिलेबस है मेंस का, उसके सिलेबस में संघीय ढांचे से संबंधित विषय और चुनौतियाँ, इससे ये लिंक होता है। तो मैंने आपको सिलेबस लिंक करके बताया था ना, पढ़ाया था, वीडियो पड़ी होगी प्लेलिस्ट में। अभी मैं करा ही रहा हूँ, मैगजीन पूरी नहीं हुई है, उसको मैं कराता जाऊँगा। और पैरेलली जो है मई और अप्रैल की जो मैगजीन्स होंगी वो मैं कराता जाऊँगा। अभी मई की मैगजीन आने वाली है। तो ऐसे में ये टॉपिक मैंने पढ़ाया था, तो मैंने आपको हर एक चीज़ इसमें से कवर कराई थी। अब बात उठता है कि इसमें से क्या लिखना है और क्या छोड़ना है प्री और मेंस के पर्सपेक्टिव से। तो सुर्खियों में क्यों है ये चीज़ को आप समझो। ये क्या था, संघीय ढांचे से विषय और चुनौतियाँ। टॉपिक क्या है, राजकोषीय संघवाद। हमेशा से ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यूपीएससी हर साल संघवाद से एक सवाल पूछता है। सुर्खियों में क्यों था, क्योंकि राज्यों ने, कुछ राज्यों ने केंद्र सरकार द्वारा वित्तीय संसाधनों के बंटवारे के संबंध में विवाद था, तो उसको केंद्र सरकार के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। ये सुर्खियों में था, ठीक है। अब इसमें से मैंने कुछ पॉइंट्स को नोट किया, जैसे कि ये चीज़ समझो आप, vision ias की मैगजीन है, पॉलिटी एंड गवर्नेंस का ये सेक्शन है, राजकोषीय संघवाद की जो है यहाँ पे मैंने टॉपिक डाल दिया। मैंने इस नोट्स में यही बताया कि राजकोषीय संघवाद क्या है, यानी संघीय प्रणाली में जो निधि है और प्रशासनिक जिम्मेदारी है उसका संघ में, राज्य में और स्थानीय सरकारों द्वारा जो साझाकरण होता है वही राजकोषीय संघवाद होता है। किसका, निधि का और प्रशासनिक जिम्मेदारियों का, ठीक है। अब इसमें तीन सिद्धांत आते हैं, एक आता है राजकोषीय समतुल्यता, विकेंद्रीकरण प्रमेय और समानुषंगिकता का सिद्धांत। ये मैंने थ्योरी थ्योरम पढ़ाए थे आपको। यहाँ मैंने ये चीज़ मैंने लिखा, और यहाँ मैंने सुर्खियों में है क्यों जो लिखा था, सुर्खियों में क्यों, इसको मैंने नहीं लिखा। क्यों नहीं लिखा, क्योंकि वो क्या था कि जो राज्य सरकारें थी वो केंद्र के खिलाफ कहाँ गई थी, सुप्रीम कोर्ट में गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट में गई थी, ये एक वैलिड पॉइंट नहीं होगा मेंस में लिखने के लिए। सुप्रीम कोर्ट जब इस पर कोई जजमेंट देगा, जब गई हैं तो जजमेंट भी आएगा, तो जजमेंट कब आएगा, नेक्स्ट आने वाले मंथ में ये चीज़ें मालूम चलेंगी। तो जब भी जजमेंट आएगा, मैंने यहाँ पे स्पेस छोड़ा हुआ है, मैंने यहाँ पे स्पेस छोड़ा हुआ है, इस जजमेंट को यहीं पे थोड़ा सा दे करके स्पेस मैं नोट करते जाऊंगा। राजकोषीय संघवाद से संबंधित जो भी चीज़ें आएंगी मैं यहाँ पे नोट कर दूंगा, नीचे जगह भी बताता हूँ।
मैंने यहाँ से कुछ चीज़ों को उठाया, जैसे कि संवैधानिक प्रावधान, ये आपके प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से हो सकता है। संवैधानिक प्रावधान जहाँ पे किए गए हैं, सातवीं अनुसूची, राजस्व का वितरण, सहायता अनुदान, ऋण और वित्त आयोग। ठीक, अब यहाँ पे बात आती है ना कि प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से चीज़ें हो गई। अब आर्टिकल को थोड़ा देखिएगा, इस चीज़ को आप गौर करो। यहाँ लिखा है तथ्य, अन्य संबंधित तथ्य, ये भी आपके काम का नहीं है, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो। यहाँ लिखो राजकोषीय संवाद के बारे में, ये मैंने इंट्रो के लिए बना लिया, वहाँ से यही से मैंने पिकअप किया और तीन सिद्धांतों को यहाँ बता दिया, तीन सिद्धांतों को समझा दिया। ठीक है, समानुषंगिकता का सिद्धांत। अब आता है संवैधानिक प्रावधान, तो मैंने यहाँ पे संवैधानिक प्रावधानों को उठाया सातवीं अनुसूची में, डायरेक्ट मैंने वहाँ पे आर्टिकल्स लिखे। राजस्व का वितरण में डायरेक्ट आर्टिकल लिखा। इन आर्टिकल्स को मैं बाद में जब प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से पढ़ना रहेगा तो मैं जब आर्टिकल पढ़ूंगा तो उन सब आर्टिकल्स को मैं देख लूँगा, इन आर्टिकल्स को मैं सर्च भी कर लूँगा। ग्रांट इन एड्स को बस देखा, वित्त ऋण को देखा और फाइनेंस को देखा। ये हमारे संवैधानिक प्रावधान यानी संविधान में इसका उल्लेख है। अब मैं सीधे अपने यहाँ पे आ गया मेंस के मुद्दे पे, यानी कि मेंस का जो टॉपिक है कि केंद्र राज्य का जो वित्तीय संबंध है उससे कौन कौन से विवाद और मुद्दे हैं। तो क्या विवाद हैं, तो राज्यों पे पढ़ाया था मैंने कि ऋण यानी उधार लेने की सीमा जो है ये काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि उसको जीडीपी के अनुसार जो जीएसडीपी होती है, सकल राज्य घरेलू उत्पाद, उस पर तीन परसेंट पर सीमित किया गया पंद्रह वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर। ये मैंने आपको पढ़ाया था। तो उसको मैंने कैसे नोट किया ये देखो, केंद्र राज्य संबंधी जो वित्तीय विवाद हैं उसको देखो। मैंने यहाँ पर डायरेक्ट पॉइंट लिखा, ये राज्यों पे ऋण लेने की सीमा जो है जीएसडीपी का तीन परसेंट कर दिया गया। वर्टिकल राजकोषीय संतुलन व्याप्त है और संतुलन है। अब यहाँ पे देखो विकासात्मक व्यय पर व्यय का राज्यों पे बोझ हो रहा है। यहाँ मैंने कीवर्ड्स लिखे हैं सिर्फ। अंतर सरकारी जो कर अंतरण है या राजकोषीय अंतरण उसमें गिरावट आई है। सेस से प्राप्त जो राजस्व है वो राज्यों के साथ साझा नहीं हो रहा है, ये मुद्दे हैं। सहायता अनुदान में कमी हुई है और जो केंद्र प्रायोजित योजनाएं हैं, सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं, उसमें राज्यों की जो हिस्सेदारी है वो एक बढ़ाने की समस्या है। तो ये एक जो है चुनौतियां हैं किस चीज़ पे, केंद्र राज्य वित्तीय मुद्दे जो हैं विवाद में जो है या मुद्दे हैं। तो ये चीज़ें जब भी आएंगी मैंने यहाँ से नोट कर लिया। ठीक है, अब यहाँ बहुत कुछ दिया हुआ है, एक बार आप मेंस के मैगजीन्स को पढ़ लो, चीज़ों को नोट कर लो और इसमें से बस कीवर्ड्स को उठाओ, कीवर्ड्स को उठाओ। इसी चीज़ को आपको मेंस में लिखना है ना, इतना क्यों लिखना इतने कम शब्द में, क्योंकि आपको पता होगा जब आंसर्स लिखते हैं आप तो कितने समय में कितना वर्ड्स लिखते हैं, ढाई सौ शब्द में या फिर डेढ़ सौ शब्दों में। आपको पॉइंट इतने नहीं लिखने हैं, किताब नहीं लिखनी है, इतने पॉइंट बनाओ आप, इतना ही लिखो आप, ताकि जितना आपको याद हो सके। और उन और वो भी क्या हो, वो कीवर्ड्स हो, ये नहीं कि बाकी चीज़ों को लिखते जाओ फालतू फालतू और कीवर्ड्स आपको जो मेन चीज़ है ना वो भूल जाओ। तो ये शॉर्ट में मैंने यहाँ पे मुद्दों को लिख दिया। अब बात आती है कि जब मुद्दों की बात करेंगे तो आगे की राह तो कुछ तो होगी ना, आगे की राह।
तो अब आगे की राह में मैंने यहाँ पे देखो एक बार जो चीज़ आपको, आपको आर्टिकल दिख लेना है, इसके बाद, इसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ आगे की राह में। देखो ये यहाँ पे लिखा है सोलहवें वित्त आयोग की भूमिका क्या होगी, ऑफ बोरोइंग बजट की समीक्षा, हॉरिजॉन्टल असंतुलन को दूर करना, और ये सब चीज़ें हैं। इसको मैंने शॉर्ट में कैसे किया है वो देखो यहाँ पे, इस इन चीज़ों को आप एक बार गैर से ध्यान से देखना कि आगे की राय जो है सोलहवें वित्त आयोग की भूमिका, यानी राज्यों को क्या करना है, आवश्यकता अनुसार फंड ट्रांसफर करना है। किस मामलों में, जनसांख्यिकी मामलों में, जनसांख्यिकी संक्रमण के लिए, प्रवासन के लिए, जलवायु परिवर्तन वगैरह के लिए, ये सारे मुद्दे होंगे। जो ब-, ऑफ बजट बोरोइंग है उसकी समीक्षा करनी है, क्षैतिज असंतुलन को दूर करना है, यानी कि न्यूनतम वित्तीय संसाधनों का हस्तांतरण हो और कर अंतरण में न्यूनतम हिस्सेदारी हो। ठीक, वित्तीय मामलों में केंद्र राज्यों को स्वायत्तता हो, अपने आय व वै-, वैध खर्चे होंगे उनके अनुसार कर या धनराशि जुटाने में सक्षम होने की जरूरत है। इतने क्रिस्प में, इतने छोटे में ये पूरा जो आर्टिकल है ना, ये आपका एक कवर हो गया इतने छोटे पॉइंट में। अब जब भी इसमें सुर्खियों में जो चीज़ रही है, जैसे मैंने बताया आपको ना कि सुर्खियों में क्यों रहा उसको मैंने नहीं नोट किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि उस पर अभी वो सुप्रीम कोर्ट गए हैं, जब जजमेंट आएगी तो कुछ जजमेंट आएगा ना, तो उन जजमेंट को यहाँ पर नोट कर लेंगे और बाद में फर्दर कुछ और डेवलपमेंट्स होंगी, यहाँ स्पेस है, मैं इसको इसी में ऐड कर लूँगा, यानी कि राजकोषीय संवाद यानी संघ संबंधित जो मुद्दे होंगे इस स्पेस में हो जाएंगे। एक, एक पेज में आपका पूरा नोट कंप्लीट और आपका सिलेबस का एक टॉपिक कंप्लीट। नेक्स्ट आपका टॉपिक्स आता है, जो आर्टिकल देखना, ये देखो आप, आता है कि शासन में सिविल सेवाओं की भूमिका, सिविल सेवकों की भूमिका, यानी कि role of civil servant in governance. Syllabus से मैंने आपको लिंक कराया था कि लोक जी एस टू का सिलेबस उठाओ, उसमें लिखा होगा लोकतंत्र में सिविल सेवाओं की भूमिका, डायरेक्ट पॉइंट है, डायरेक्ट पॉइंट, यानी कि आपका सिलेबस का एक पॉइंट यहाँ से तैयार होगा। तो ऐसे में करना क्या है आपको, तो देखो सुर्खियों में क्या है कि सिविल सेवा दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री ने शासन और जन कल्याण को आगे बढ़ाने में सिविल सेवकों, सेवकों की महत्वपूर्ण भूमिका को रेखांकित किया। यानी ये पॉइंट मेंस के लिए उतना उचित नहीं है करंट का। क्यों नहीं है? क्योंकि सिविल सेवा दिवस हर साल होगा, प्रधानमंत्री हर साल बोलेंगे। यहाँ प्रधानमंत्री ने कोई स्पेसिफिक बात नहीं की है, वो बात की है, है शासन और जन कल्याण में भूमिका तो है ही, जाहिर सी बात है, कॉमन पॉइंट है ये। स्पेसिफिक बात जैसे करते एक, एक साल प्रधानमंत्री ने कहा था थ्री ई का कॉन्सेप्ट दिया था, इफिशियंसी का, इफेक्टिवनेस का और एम्पावरमेंट का। तो थ्री ई का कॉन्सेप्ट जो दिए थे तो वो, वो एक स्पेसिफिक पॉइंट था सिविल सेवकों के लिए। पर इस बार उन्होंने क्या, बहुत कुछ स्पेसिफिक पॉइंट तो यहाँ पे है नहीं, तो इसलिए इसको इग्नोर कर दो आप। अब मैंने यहाँ पे बताया, इस पॉइंट को हाईलाइट किया था ना कि वो शासन की कार्यकारी शाखा में अस्थायी अधिकारी होते हैं, कौन? सिविल सेवक। बहुत क्रिस्प है, बहुत छोटा है और टू दी पॉइंट इंट्रो है ये, ठीक है। ये आपके मेंस के लिए तो इंपॉर्टेंट है नहीं। अब यहाँ पे संवैधानिक प्रावधान क्या है, तो मैंने नोट में जब नोट बनाया है उसको, तो ये वाला पॉइंट देखना आप, इस चीज़ को आप देखो, लिखा है शासन में सिविल सेवाओं की भूमिका, सिविल सेवकों की भूमिका। तो क्या है ये? शासन की कार्यकारी शाखा में अस्थायी अधिकारी हैं। सिंपल सा पॉइंट मैंने यहाँ पे नोट कर दिया। संवैधानिक प्रावधान कौन कौन से हैं? आर्टिकल 310, 311, 312, ये प्रीलिम्स में मैं देख लूँगा इसको, मेंस के लिए भी आपको पढ़ना जरूरी होता है। अब मैंने यहाँ पे एक छोटा सा एक डायग्राम बना दिया। क्या बनाया? सिविल सेवक। सिविल सेवक क्या है? जनता और सरकार, इसके बीच का ये कनेक्शन है, इसके बीच के ये कनेक्शंस हैं जनता और सरकार के बीच के, ठीक है। वो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कुछ इनोवेटिव कर दिया। अब आती है ना कि शासन में सिविल सेवकों की भूमिका है क्या आखिर वास्तव में। तो ये चीज़ को देखो आप, यहाँ पे क्या लिखा है इस तरह की, इतना बहुत कुछ है, इतना कुछ है, मैंने आपको पढ़ाया था इसमें। तो ये पॉइंट को कैसे मैंने यहाँ पे बहुत छोटे में बनाया है, इसको आप देखो कि शासन की निरंतरता सुनिश्चित करना कौन करता है? सिविल सेवक करते हैं। लोगों के बीच में इंटरफेस है, नीति निर्माण करते हैं, इनपुट देते हैं, पॉलिसी नीतिगत क्षेत्र की बात करते हैं, विश्लेषण करते हैं, समाधान देते हैं और सलाह भी देते हैं। किनको? मंत्रियों को। भारतीय लोकतंत्र को मजबूत करते हैं। कैसे? स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव से। एग्जाम्पल के रूप में मैंने यहाँ पर सिर्फ एक शब्द लिखा, टीएन सेशन। टीएन सेशन के बारे में मैगजीन में आप पढ़े होंगे, बस आपको याद करना है कि टीएन सेशन, हाँ टीएन सेशन है। सहभागी लोकतंत्र 1976 में एम ए गोखले थे, नागालैंड में जो है विलेज डेवलपमेंट बोर्ड की शुरुआत की थी, वीडीबी की। मैगजीन में आपने पढ़ा है, बस कीवर्ड्स लिख लो, पॉइंट लिख लो, भूलना नहीं चाहिए। समावेशी लोकतंत्र स्वीकृति योजना है 2020 में, जो ट्रांसजेंडर पीपल है उनके लिए चलाई गई थी बालांगीर प्रशासन के द्वारा। तो ये पॉइंट मैंने बस इतना कम शब्द में, इतने कम शब्दों में लिखा है, इसको आप मेंस में भी ऐसे लिखोगे ना तो बहुत बेहतरीन नंबर मिलेगा। एग्जाम्पल ज़रूर लिखना है इसमें का, बहुत अच्छा कंटेंट था, ठीक है। समृद्धि और विकास में सहायक होते हैं सिविल सेवक, किस लिए? कानून व्यवस्था में, जैसे कि असम की जो आयरन लेडी हैं संयुक्ता पराशर, वो फेमस हैं। फिर संसाधनों की जो कमी संबंधी बाधाओं को दूर करने में इनका भूमिका है, जैसे कि मणिपुर के मिरेकल मैन बोले जाते हैं I S Armstrong Pame, ये इन्होंने क्राउड फंडिंग से 100 किलोमीटर की रोड बना दी थी। ये मैगजीन में आपने पढ़ा था, बस आपको नोट कर लिया। कोझीकोड, कोझीकोड के जो I S Prashant Nair है, उन्होंने ऑपरेशन सुलेमानी चलाया था, भोजन की उपलब्धता सुनिश्चित कराई थी। तो ये क्या है कि इस तरह से बुलेट पॉइंट में बहुत सारी बातें थीं, उसको मैंने इस इतने में ही कवर कर दिया थोड़े से जगह में। फिर ये डिप्लोमेट्स भी होते हैं, फिर ये अर्ध न्यायिक भूमिका जैसे निभाते हैं, जैसे ट्रिब्यूनल्स वगैरह में नियुक्त होते हैं और विभागीय कानून में निर्माण में सहयोग देते हैं, ठीक है। ये चीज़ मैंने कर लिया। अब इतना सा जो मतलब भूमिका जो थी कितना बड़ा था, काफ़ी ज़्यादा थी उसमें, किसमें, मैगजीन में। और ये आपका सिलेबस का एक पॉइंट है, मतलब सिलेबस का एक पॉइंट यहीं पे कवर हो जा रहा है। तो इतना अच्छा कंटेंट था, इसको मैंने यहाँ पे छोटे से कर लिया।
अब आता है कि बार बार चुनौतियाँ चुनौतियाँ आती हैं, तो इन चुनौतियों को मैंने यहाँ पे डायग्राम पे बनाया था। इसी इसी वाले जो है फ्लो चार्ट को आप देखो, चुनौतियाँ थोड़े से चीज़ों में, बुनियादी ढांचे में कमी है, जवाबदेही कार्यकुशलता का अभाव है, स्वायत्तता है, लाल फीताशाही है, भ्रष्टाचार की समस्या है, सुरक्षा की चुनौती है, तकनीकी पिछड़ापन है। ठीक है, ये क्या है, चुनौतियाँ हैं। इन इनको आपको लर्न करने में बिल्कुल टू दी पॉइंट है, एकदम लर्न करने में आसानी होगी और आप भूलोगे नहीं। फिर सरकार ने कुछ पहल की है, मिशन कर्मयोगी, आई गार्ड कर्मयोगी आरंभ पहल है, ठीक है, N S T C I C I है, N S C T C I है, लोक प्रशासन में उत्कृष्टता पी एम पुरस्कार है। ये कुछ पहल है सरकार की जो सिविल सेवकों के लिए की गई हैं। अब यहाँ पे मैंने पहल बता दी इसी मैगजीन से। अब इस मैगजीन में मैं क्यों कहता हूँ कि मैगजीन पढ़ना चाहिए, देखो आप इस मैगजीन में पहल भी दिखा था, बहुत कुछ था, मैंने शॉर्ट में उसको लिख दिया। अब इसका नोट निष्कर्ष देखना, मैंने आपको बोला था ना, ये निष्कर्ष इतना बेहतरीन निष्कर्ष है, इससे आप एक इंट्रो और एक निष्कर्ष आप हमेशा तैयार रखो हर टॉपिक पे। तो निष्कर्ष के रूप में आप देख सकते हो, यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे लिखा है, एक सिविल सेवक द्वारा जो पारदर्शिता, दक्षता और अखंडता की दिशा में प्रत्येक कदम जो होता है वो हमारे देश को समावेशी विकास और सुशासन के लक्ष्यों के करीब लाता। लेकिन इक्कीसवीं शताब्दी में नागरिकों के सामने जो आने वाली समस्याएं हैं उसके समाधान के और सेवाओं के वितरण के लिए, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सर्विसेज को बढ़ाने के लिए सिविल सेवाओं को सावधानीपूर्वक पुनर्गठन की आवश्यकता है। यानी एक पॉजिटिव एंडिंग भी है और आगे की राह के लिए एक जो है सुझाव भी है। इतना बेहतरीन निष्कर्ष है, इस निष्कर्ष को आप रेडी कर लिए। यानी जो टॉपिक था आपका कि सिविल सेवाओं की भूमिका, उसमें जो है आपका इंट्रो भी रेडी है, संवैधानिक प्रावधान भी रेडी है, कुछ एग्जाम्पल्स भी रेडी हैं, भूमिका आपको पता है, चुनौतियाँ भी पता है, निष्कर्ष भी पता है, सरकार की पहले पता है, कंप्लीट आपका टॉपिक हो गया। ये आपका मैगजीन का था। अब आता है वीवीपैट, ईवीएम वीवीपैट। इस टॉपिक से आपको कोई नोट्स नहीं बनाना। क्यों नहीं बनाना? क्योंकि आपको बस इसमें जानना है कि सुर्खियों में क्यों था, ईवीएम होते क्या हैं, मेंस में ये चीज़ें नहीं आएंगी। मुझे पूरा उम्मीद है इसमें से कोई एक भी सवाल नहीं बन सकता मेंस का, ठीक है। अब आता है दिव्यांगजन अधिकार। इसी तरह से इसमें बनाना है, डेटा को आप लिख लेना है, डेटा को एक पॉइंट लिखो आप, ठीक है, दो तीन पॉइंट इसमें याद कर लो। क्यों रहा सुर्खियों में, तो इसको आप लिखो, ये इस पॉइंट को आप मेंस में लिख सकते हो। ये वाद को, ये वाद तत्काल के बाद है और ये बेहतरीन है, ठीक है। इसको आपका मतलब एक आपको एज मिलेगा, बुलेट पॉइंट है, ठीक है। तो दिव्यांगजन क्या होते हैं, उनके समक्ष चुनौतियाँ क्या हैं, शॉर्ट में, एकदम बिल्कुल शॉर्ट में। गुणवत्तापूर्वक शिक्षा की कमी, स्वास्थ्य सेवाओं तक उचित पहुंच न होना, ये सब तमाम चीज़ें इसको शॉर्ट में लिखो। फिर दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम को लिखो, प्रावधान को नहीं लिखना है, बस छोटे छोटे प्रावधान को देख लो कि, कि होते क्या हैं। फिर पूछेगा कि दिव्यांगजन अधिकारों के दिव्यांगों के समक्ष कौन कौन सी चुनौतियाँ हैं, सरकार क्या कर रही है, ठीक है, उसके लिए क्या क्या पहल की गई है और प्रमुख योजनाएं क्या हैं और आगे की राह क्या है। इसको आप मेंस इस तरह से आपको टॉपिक को जो है लिख करके नोट्स को बनाना है।
नोट्स में जो है फालतू चीज़ नहीं होनी चाहिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से आर्टिकल को बस लिख लिया, अब मुझे पढ़ना रहेगा तो मैं बेयर एक्ट उठाऊंगा, बेयर एक्ट, और मैं आर्टिकल 246 को पढ़ूंगा, आर्टिकल 269 को पढ़ूंगा, 269 ए पढ़ूंगा, 270 पढ़ूंगा, किससे, बेयर एक्ट से या लक्ष्मीकांत से, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि कहीं ना कहीं जो, जो चीज़ें आप जो है उसको मिस कर रहे थे एक कॉम्प्रहेंसिव स्टडी का, वो उससे आपका कंप्लीट हो जाएगा। मेंस के टॉपिक भी कंप्लीट हो, कंप्लीट हो जाएंगे। और इस तरह से आप करोगे ना तो मुझे बत-, मतलब बताने में कोई संकोच नहीं है, पॉलिटी के और पॉलिटी और गवर्नेंस के मुश्किल से 4 पेज के नोट्स, आईआर के 4 पेज, इस तरह से पूरी मैगजीन के कम से कम बीस, पच्चीस से 30 पेज के नोट्स होंगे और ये मंथ के। और आपको करना क्या है कि पॉलिटी का नोट्स आपने बनाया, ए फोर सीट पे नोट्स बनाओ आप, ए फोर सीट पे, ए फोर सीट पे जब आपने नोट्स बना लिया तो इन नोट्स को क्या करो कि अगले मंथ की जब मैगजीन आएगी मई वाली, तो फिर मई वाली पॉलिटी एंड मैगजीन का जो है पॉलिटी का और गवर्नेंस का मैगजीन का नोट्स और इसका अगस्त, अ, अप्रैल का, फिर जून का, फिर जुलाई का, ऐसे सबका पॉलिटी एंड गवर्नेंस का नोट जो है एक साथ कंपाइल कर दो बना करके, फिर आईआर का एक साथ कर लो, सिक्योरिटी का एक साथ कर लो। तो इस तरह से क्या होगा, एक एक सब्जेक्ट के आपके जो है ए फोर सीट पे, और बमुश्किल एक स-, एक जो आपका, अ, मंथ का जो नोट्स होगा एक सेक्शन का, वो 3 से 4 पेज में ही हो जाएगा। तो इस तरह से आपका मेंस का भी टॉपिक कंप्लीट हो गया, आपको प्री का भी पर तैयार हो गया। तो आपको ना pt365 पढ़ना पड़ेगा ना मेंस 365 पढ़ना पड़ेगा, सब कुछ आपका monthly magazine से हो जाएगा, क्योंकि यही चीज़ें पीटी और मेंस में रिपीट होती हैं, ठीक है। ये तरीका है सिंपल सा, शॉर्ट में सारी चीज़ों को। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। तो और अपने, अ, कमेंट जरूर करिएगा और अपने व्यू जरूर बताइएगा, और उम्मीद है अगर कोई दिक्कत होगी तो आप लोग ज़रूर जो है telegram पे जुड़ करके मुझसे पूछ सकते हैं कि और आगे कैसे क्या करना होता है, ठीक है। धन्यवाद।